फिल्म नाकाम हुई, मैंने जिंदगी की आस छोड़ दी। दिल के बेहद करीब फिल्म जब box office पर बुरी तरह पिट गई तो डायरेक्टर राकेश ओम प्रकाश मेहरा को इस घटना से उबरने में काफी जद्दोजहद करनी पड़ी। अपनी autobiography the stranger in the mirror में वो बताते हैं कि उस दौरान क्या हाल हुआ था उनका। छुटपन में जब मैं चांदनी चौक में कहीं ऊंचाई पर चढ़ जाता तो मेरे बाईं तरफ होता पंछियों का चैरिटेबल अस्पताल। इसके बराबर में था 800 साल पुराना गौरी शंकर मंदिर और उसके पड़ोस में दिगंबर जैन लाल मंदिर। मंदिर के सामने डिलाइट सिनेमा, जिसके बगल में चर्च। चर्च जाने वाले सड़क के दूसरे कोने पर मौजूद शीशगंज गुरुद्वारे को देख सकते। अगर आप गुरुद्वारे पर खड़े हों तो आपको मैकडोनल्ड्स और हल्दीराम दोनों दिखाई दें। यहाँ आने वालों को चांदनी चौक के आखिर में खड़ी फतेहपुरी मस्जिद जरूर नजर आती और जैसे ही आप पलटते दिखाई देता लाल किले पर लहराता तिरंगा। संस्कृति के मेलजोल की ऐसी साझी हांडी साथ साथ चलते इन अलग अलग रीति रिवाजों, मूल्यों और परंपराओं के बीच मैंने अपना बचपन जिया। मेरी नानी का घर पुरानी दिल्ली में चरखे वालान में था और दादा का फतेहपुरी में। हम गली पासवान में रहा करते, जो गली कासिम जान के सामने थी। वो गली कासिम जान जहां गालिब की हवेली है। हम बच्चे मिर्जा गालिब की शख्सियत से अनजान उनकी हवेली के आसपास लुका छिपी का खेल खेला करते। उस बेफिक्र जिंदगी से लेकर 6 दिसंबर 1992 में बाबरी विध्वंस तक आते आते मेरे बचपन की दिल्ली एकदम बदल गई। इस घटना से भड़की भावनाओं का अंजाम उन्नीस सौ तिरानवे के बंबई धमाकों, गोधरा कांड, 2002 में हुए गुजरात दंगों और 2008 में मुंबई में हुए आतंकी हमलों के बर्बर रूप में सामने आया और यहीं से मेरे दिमाग में दिल्ली 6 की कहानी भी उपजी। दिल्ली 6 की म्यूजिक सीडी के कवर पर हमने एक असली आईना जड़वाया। इसके पीछे मकसद था कि समाज उस आईने में देखे कि वो क्या से क्या हो गया है। 20 फरवरी 2009 को फिल्म की ओपनिंग हुई। बहुत अच्छा रिस्पांस मिला। रविवार तक हमने 40 करोड़ से ज्यादा का बिजनेस कर लिया। फिर सोमवार आया और दर्शक जैसे सिनेमा घर से एकदम गायब हो गए। मैं टूट गया। क्या ये सब उनके लिए इतनी कड़वी सच्चाई थी? क्या वो नायक के साथ खुद को रिलेट नहीं कर पा रहे? box office पर लुढ़कने और फिल्म के अंत को लेकर मेरे भीतर चल रहे द्वंद्व ने मुझे बुरी तरह हिला दिया। क्या मैं दर्शकों को लगातार अच्छा सिनेमा देने के लायक हूं? क्या रंग दे बसंती सिर्फ एक सुखद संयोग था?
दिल्ली में एक लाइव रेडियो इंटरव्यू के दौरान एक श्रोता ने गाली देते हुए मुझसे कहा, तुम्हारी ये कहने की हिम्मत कैसे हुई कि अल्लाह और भगवान दोनों तुम्हारे भीतर हैं? राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग ने मुझे खान मार्केट स्थित ऑफिस में हाजिर होने के लिए समन भेजा। कहा, आप जलेबी यानी दिव्या दत्ता को दलित कैसे कह सकते हैं? मैंने उन्हें समझाने की कोशिश की कि इसे फिल्म के संदर्भ में देखें, लेकिन एक वरिष्ठ कांग्रेस नेता ने मुझे उस दफ्तर की चौथी मंजिल से नीचे फेंकवा देने की धमकी दे डाली। जो दर्शक और फिल्म आलोचक रंग दे बसंती के बाद मुझसे प्यार करते थे, मेरी तारीफ किया करते थे, वे एक एक करके मुझे उधेड़ रहे थे। ब्लॉगर भारद्वाज रंगन ने लिखा, फिल्म का फूहड़ अंत अपने अच्छे इरादों के विश्वासघाती बोझ के नीचे दब गया। राजा सेन ने रेडिफ डॉट कॉम पर मेरी फिल्म का रिव्यू ये सिली है मेरी जान टाइटल के साथ पाठकों के सामने रखा। मैं गहरे अंधे कुएं में नीचे उतरता जा रहा था। मैंने खुद को शराब में डुबो दिया। ऐसा नहीं था कि मैंने पहले कभी पी नहीं थी, लेकिन इस बार शराब से मेरा रिश्ता और मेरे पीने की वजहें दोनों अलग थीं। मैं इतना पीना चाहता था कि मर जाऊं। देख रहा था कि मैं भारती और अपनी बेटी भैरवी को कितना दर्द दे रहा हूं। मेरा बेटा वेदांत सिर्फ ऑब्जर्व करता। हमारे बीच एक लकीर खींचने लगी। जिन लोगों से मैं बेहद प्यार करता था उनके प्रति असंवेदनशील हो गया था। मैं खुद को डूबने दे रहा था, लेकिन मेरा एक हिस्सा जैसे तैरना चाहता हो। वो भारती थी जिसने आकर मुझसे बात की और इस सब के पीछे छिपे कारण को समझने में मेरी मदद की। छह महीने बाद एक सुबह मैं सुलझे मन से उठा और विनोद प्रधान को फोन किया। विनोद, तुम अभी जिंदा हो? मैं, हाँ एक तरह से। विनोद, अगली फिल्म के साथ तैयार हो? मैं, नहीं, दिल्ली छह से उबर नहीं पाया हूं अभी। मुझे तुम्हारे तीन दिन चाहिए इसे खत्म करने के लिए। विनोद, हाँ क्यों नहीं। मैंने उसे बताया कि फिल्म की ओरिजिनल स्क्रिप्ट उस सीन से शुरू होती है जहां रोशन के पिता उसकी राख को गंगा में विसर्जित कर रहे हैं। पहले ही फ्रेम से दर्शकों को पता है कि हीरो मर जाएगा। इसके बाद हीरो की नजर से पूरी कहानी बैकग्राउंड में चलती है। फिल्म रिलीज होने के छह महीने बाद हमने तीन दिन लगाए फिल्म की नई शुरुआत शूट करने में। फिल्म के अंत को भी बदला, जहां रोशन की तबीयत में मॉब लिंचिंग के बाद कोई सुधार नहीं आ रहा और आखिर में उसकी मौत हो गई। नए हिस्से एडिट करने के लिए भारती ने जी जान एक कर दिया। एडिटिंग के बाद इस नई फिल्म को हमने वेनिस इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में भेजा। वहां फिल्म स्क्रीनिंग की अगली सुबह मेरी होटल लॉबी में कुछ पत्रकारों और फोटोग्राफर्स की भीड़ दिखाई दी। उनके पास मेरी तस्वीरें थीं। वो मेरा ऑटोग्राफ लेना चाहते थे। वहां एक सीनियर फिल्म आलोचक भी थे। हमें उनकी मैगजीन में दिल्ली छह पर एक पूरा पेज मिला। आर्टिकल की हेडिंग थी बॉलीवुड।
फिर नेशनल अवार्ड्स आए। दिल्ली छह दो श्रेणियों में राष्ट्रीय पुरस्कार जीती। पहला, पुरानी दिल्ली को पर्दे पर खूबसूरती से रिक्रिएट करने के लिए बेस्ट प्रोडक्शन डिजाइन, और दूसरा, फिल्म के जरिए राष्ट्रीय एकता की मिसाल पेश करने के लिए नरगिस दत्त अवार्ड। फिल्म को लेकर पहले की गई आलोचनाएं मेरे सामने आ गईं। राष्ट्रीय एकता पर बनाई गई फिल्म के लिए मुझे जान से मारने की धमकियां आखिर कैसे मिल सकती थीं? मैं नए एडिटेड अंत, जिसे हम प्यार से वेनिस कट भी कहते हैं, के साथ अपनी फिल्म दिल्ली छह को दोबारा पर्दे पर देखना चाहूंगा, ताकि दर्शक वो कहानी देख पाएं जो मैं सुनाना चाहता था। रूपा पब्लिकेशन द्वारा प्रकाशित राकेश ओम प्रकाश मेहरा की autobiography the stranger in the mirror के कुछ अंश।